Hello guys and welcome to Kore Tech और आज हम बात कर रहे हैं touch sampling rate and refresh rate के बारे में। तो मोबाइल कंपनीज बहुत ज़्यादा प्रमोट करती हैं इन टर्म्स को लेके। तो आज इस वीडियो में हम इन डिटेल बात करेंगे इन दोनों ही टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में। मगर उससे पहले अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद आएगी तो डिसलाइक कीजिए। और मेरा कमेंट बॉक्स आप लोगों के सजेशन और डाउट के लिए हमेशा ओपन है ही। तो चलिए अब बात करते हैं refresh rate and touch sampling rate के बारे में। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप डायरेक्टली इस वीडियो पे आए तो इस वीडियो से पहले आप मेरे टाइप ऑफ डिस्प्लेज वाली वीडियो ज़रूर देख लें, जिसमें मैंने जितने भी तरीके के डिस्प्ले आज तक आई हैं मार्केट में उन सभी टाइप के डिस्प्लेज के बारे में बताया है बहुत अच्छे से। तो उसके बाद जब आप डिफरेंट टाइप ऑफ डिस्प्लेज जान लेंगे तब आपको touch sampling and refresh rate के बारे में और अच्छी नॉलेज मिल पाएगी। तो सबसे पहले जो आपने सुनी सुनी टर्म है यानी कि refresh rate, हम उसके बारे में बात करते हैं। तो refresh rate का मतलब होता है कि आपकी डिस्प्ले एक सेकंड में कितने फ्रेम्स दिखा सकती है। जैसे कि मान लीजिए 60 नॉर्मल हमारे फ़ोन्स की होती है refresh rate, तो 60 बार आपकी स्क्रीन जो है मतलब रिफ्रेश होती है। जैसे आप विंडोज़ चलाते हैं, राइट क्लिक करके रिफ्रेश करते हैं, then F5 दबाए रखते हैं तो वो रिफ्रेश होती रहती है स्क्रीन। सिमिलरली ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन जो है वो एक सेकंड में 60 बार रिफ्रेश होता है। अगर आपकी कंपनी प्रमोट नहीं कर रही refresh rate तो डेफिनेटली आपका बाय डिफ़ॉल्ट 60 हर्ट्ज refresh rate होता है। नाउ 60 हर्ट्ज का मतलब है कि 60 फ्रेम्स यानी कि 60 बार आपके स्क्रीन के ऊपर फ्रेम्स आएंगे। नाउ अब ये 90 हर्ट्ज भी होता है, 120 हर्ट्ज भी होता है। तो जितने ज़्यादा फ्रेम्स आपको दिखेंगे उतनी ही स्मूथर इमेज आपको दिखेगी। तो जितने ज़्यादा फ्रेम्स उतनी ही स्मूथर इमेज आपको दिखेगी। अगर वो 60 हर्ट्ज है तो वो स्मूथ होगी, बट अगर वो 120 हर्ट्ज है तो वो बहुत ज़्यादा स्मूथ होगी। और आपको जो भी सीनरी है या मूवी है या फिर अगर आप कोई गेम खेल रहे हैं तो वो उतनी ही ज़्यादा स्मूथ दिखेगी इन एक्शन। तो इस वजह से लोग कोशिश करते हैं कि वो ज़्यादा हायर refresh rate वाला फ़ोन खरीदें। बट एक और टर्म होती है जिसको हम बोलते हैं touch sampling rate, जो कि बहुत कम लोगों को पता है, बट बहुत ज़्यादा important होती है ये टर्म। लाइक अगर आप गेमर्स हैं, पबजी खेलते हैं, तो ये तो फिर आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। Because touch sampling rate होता है कि एक सेकंड के अंदर आपका फ़ोन कितने टच रिकग्नाइज कर सकता है। Now by default ये कितना होता है I don't know, maybe 60 होता हो, मे बी 100 होता हो। बट अच्छे फ़ोन्स जैसे कि आई यूज़ k20 Pro, तो उसके अंदर 120 हर्ट्ज है। बट आज की डेट में अगर आप बेस्ट फ़ोन देखें, मेरे से पूछे कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है जिसके अंदर सबसे बेस्ट touch sampling rate है, तो वो है S20 Ultra। उसके अंदर 240 हर्ट्ज का touch sampling rate है। मतलब क्या हुआ इसका कि एक सेकंड में अगर आप 240 टचेस दे दें उसको, तो वो भी वो रिकॉग्नाइज कर लेगा। Now benefit क्या होता है इसका? तो इससे आपका रिस्पॉन्स टाइम बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाता है। यानी कि अगर आपके पास हाई touch sampling rate वाला मोबाइल फ़ोन है तो आप जैसे ही उसे टच करेंगे वो रिकॉग्नाइज कर लेगा आपका टच। बट वहीं पे अगर आपके पास लो touch sampling rate वाला है तो उतना ही वो ज़्यादा टाइम लेगा। तो कभी कभार लोगों को प्रॉब्लम आती है ना, मैंने स्वाइप कर दिया बट उसके कुछ मिली सेकेंड बाद वो स्वाइप हुआ, और इसीलिए लोग प्रेफर करते हैं फ्लैगशिप फ़ोन because उनके अंदर हाई touch sampling rate होता है। और यही सब था जानने के लिए आज की इस वीडियो में। मिलता हूं मैं बहुत जल्द आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।